यस बैंक एक समय डूबने की कगार पर आ गया था। अगर ये बंद होता तो इसका असर देश के पूरे बैंकिंग सिस्टम पर देखने को मिलता। हालांकि स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने न सिर्फ समय से हस्तक्षेप कर इस बैंक को डूबने से बचाया, बल्कि इसे सफलतापूर्वक दोबारा स्थापित भी कर दिया। आज यस बैंक के पास पर्याप्त मात्रा में पूंजी है। सिस्टमेटिक चुनौतियों के बावजूद इसका डिपॉजिट बढ़ रहा है, इसका एसेट बुक डाइवर्सिफाई हुआ है। साथ ही इसने पुराने मैनेजमेंट से विरासत में मिले भारी बैड लोन को एक एआरसी को बेचकर इससे भी छुटकारा पा लिया है। यस बैंक के कारोबार में अब स्थिरता आ चुकी है। ऐसे में अब इसकी मुख्य शेयरधारक SBI दूसरे इंस्टीट्यूशनल निवेशक इस बैंक से निकलना चाहते हैं और इसकी कंट्रोलिंग हिस्सेदारी किसी नए खरीदार को सौंपना चाहते हैं। SBI के पास यस बैंक की 26% हिस्सेदारी है। हालांकि अब बड़ा सवाल यह आता है कि कोई खरीदार यस बैंक के लिए कितनी रकम देने को तैयार होगा। सबसे पहले हमें यह याद रखना होगा कि एक स्टैंड अलोन इकाई के तौर पर यस बैंक शायद निवेश के लिए सबसे आकर्षक प्रस्ताव नहीं है। हालांकि अगर कोई निवेशक भारत जैसी तेजी से बढ़ती इकोनॉमी के बैंकिंग सिस्टम में पैर जमाने की कोशिश करना चाहता है तो उसके लिए यस बैंक एक बेहतर विकल्प हो सकता है। ये देश का छठवां सबसे बड़ा प्राइवेट बैंक है। इसका पूरे देश में एक बड़ा नेटवर्क और डिपॉजिट बेस है और सबसे बड़ी बात यह है कि इसके पास बैंकिंग का लाइसेंस भी है। यस बैंक का एसेट बुक अब काफी डाइवर्सिफाई है और इसमें रिटेल हिस्सेदारी तेजी से बढ़ी है। कंपनी के एसेट बुक में कॉर्पोरेट एडवांस की हिस्सेदारी दो साल पहले तक तिरालीस फीसदी थी, जो अब घटकर तेईस फीसदी पर आ गई है। वहीं रिटेल की हिस्सेदारी बढ़कर सैंतालीस दशमलव चार जीरो फीसदी पर पहुंच गई है। इसे आप स्क्रीन पर दिख रहे चार्ट में भी देख सकते हैं। बैंकिंग सिस्टम के लिए डिपॉजिट अभी भी चुनौतीपूर्ण बना हुआ है। हालांकि यस बैंक के डिपॉजिट में लगातार ग्रोथ देखी गई है, साथ ही इसमें रिटेल निवेशकों की भूमिका भी बढ़ रही है। बैंक का फिलहाल करीब 55% डिपॉजिट रिटेल ग्राहकों से आता है, जिनकी संख्या वित्त वर्ष 2021 के अंत में इक्यालीस प्रतिशत थी। बैंक ने सोच समझकर एडवांसेज के मुकाबले डिपॉजिट को तेजी से बढ़ने की रणनीति अपनाई है। मार्च तिमाही के अस्थायी आंकड़ों से पता चलता है कि तिमाही आधार पर बैंक का क्यू फोर में डिपॉजिट 10% और एडवांसेज पाँच फीसदी से बढ़ा है। इसके चलते इसके क्रेडिट टू डिपॉजिट रेशियो में कमी आई है। इसे आप स्क्रीन में दिख रहे चार्ट पर भी देख सकते हैं। सबसे अहम बात, बैंक ने पिछले मैनेजमेंट से विरासत में मिले बैड लोन की समस्या को भी सफलतापूर्वक दूर कर लिया है। इसने करीब तिरालीस हजार करोड़ रुपए के बैड लोन को एक एसेट रिकंस्ट्रक्शन कंपनी को बेचा है। हालांकि इसके एसेट क्वालिटी से जुड़ी सभी चिंताएं अभी भी दूर नहीं हुई हैं। बैंक का बैड एसेट फॉर्मेशन लगातार ऊंचे स्तर पर बना हुआ है। इसके अलावा इसका कुल ग्रॉस स्लिपेज दिसंबर तिमाही के दौरान एक हजार दो सौ तैंतीस करोड़ रुपए रहा था। यस बैंक के दिसंबर तिमाही तक के स्ट्रेस बुक को आप अपनी स्क्रीन पर भी देख सकते हैं। यस बैंक के सामने दूसरी बड़ी चुनौती इसका खराब नेट इंटरेस्ट मार्जिन है, जो दो प्रतिशत से थोड़ा ऊपर है। एसेट बुक में डाइवर्सिफिकेशन के बावजूद इसकी प्योरिटी सेक्टर लैंडिंग में कमी देखी जा रही है। बैंक को उम्मीद है कि वह धीरे-धीरे इस स्थिति को बदल देगा। बैंक के नेट इंटरेस्ट मार्जिन की रफ्तार को आप अपने स्क्रीन पर भी देख सकते हैं। इसके अलावा आर ओ को बेहतर बनाने की चुनौतियों को भी नजरअंदाज नहीं किया जा सकता। इंटरेस्ट मार्जिन में कमी के अलावा बैंक का कॉस्ट टू इनकम रेशियो भी तिहत्तर प्रतिशत से अधिक है। क्रेडिट लागत के साथ आरओए मुश्किल से जीरो दशमलव दो जीरो फीसदी है। इस स्तर से एक प्रतिशत के आरओए तक पहुंचने का लक्ष्य एक बड़ा सवाल बना हुआ है। हालांकि मैनेजमेंट वित्त वर्ष 2026 तक इस लक्ष्य को हासिल करने की उम्मीद में है। यस बैंक के वित्तीय सेहत से जुड़ी जानकारी को आप अपने स्क्रीन पर भी देख सकते हैं। ये चुनौतियां यस बैंक के वैल्यूएशन में उछाल की संभावनाओं को सीमित कर सकती हैं। हालांकि एक जोखिम लेने वाले निवेशक को यस बैंक की डील पर ध्यान देना चाहिए। यस बैंक की डील की सबसे बड़ी खासियत इसके पास बैंकिंग लाइसेंस और देश भर में डिपॉजिट नेटवर्क होना है। बैंकिंग सेक्टर में आखिरी बड़ी डील कोटक महिंद्रा बैंक ने की थी, जब इसने आईएनजी बैंक को इसके ट्रेलिंग बुक वैल्यू के दो दशमलव दो गुना भाव पर खरीदा था। इस वैल्यूएशन पर यस बैंक की डील की वैल्यू करीब इक्यानवे हजार सात सौ करोड़ रुपए हो सकती है। अगर हम दूसरे मीडियम साइज के प्राइवेट बैंक के डिपॉजिट फ्रेंचाइजी की वैल्यू को देखें तो हमें पता चलता है कि एक्सिस बैंक और इंडसइंड बैंक का मार्केट वैल्यूएशन उनके डिपॉजिट का तैंतीस प्रतिशत है। इसके वैल्यूएशन पर यस बैंक के डील की वैल्यू अट्ठासी हजार करोड़ रुपए होनी चाहिए। हालांकि यस बैंक की डील को लेकर कुछ भी तय नहीं हुआ है। हालांकि जोखिम लेने वाले निवेशक मध्यम अवधि में डील की खबर आने की उम्मीद लगा सकते हैं और इस हिसाब से इसके शेयरों में गिरावट को खरीदारी के मौके के रूप में देख सकते हैं।